नमस्कार दोस्तों, अभी तो गर्मियाँ भी स्टार्ट हो चुकी है और आप AC लेने की सोच रहे हैं तो Inverter AC लिए या फिर Non inverter AC. तो यहाँ पे मैं आपको जो डाउट है inverter और Non inverter AC के बारे में वो यहाँ पे क्लियर करने जा रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं अपना ओपिनियन रखूँगा, अगर इसमें से कई लोग सहमत नहीं भी हो सकते तो यहाँ पे मैं काफ़ी सारे टेक्निकल बातों को साइड पे रखूँगा और नॉर्मल व्यक्ति की तरह आपको समझाने की ट्राई करूँगा कि कौन सा AC आपके लिए बेस्ट रहेगा, inverter या फिर Non inverter. तो यहाँ पे मैंने थोड़े से पॉइंट रखे हैं, उसके बेस पर हम डिसाइड करेंगे। तो जो पहला पॉइंट है Price का, कौन सी किसके inverter और Non inverter AC में Price difference कितना रहता है। इसके बाद Noise यानी किसमें ज़्यादा आवाज़ आती है, किसमें कम आवाज़ आती है। इसके बाद एनर्जी एफिशिएंसी यानी किसमें बिजली का bill ज़्यादा आएगा, ठीक है, घंटे के हिसाब से यूज़ करेंगे कहाँ पे bill ज़्यादा आता है कहाँ पे कम आता है। इसके बाद daily use के लिए कौन सा अच्छा रहेगा, और अगर आपको गर्मी के टाइम पे ही तीन चार महीने के लिए यूज़ करना है या फिर छः सात घंटे के लिए यूज़ करना है, पाँच घंटे के लिए, तो कौन सा AC आपके लिए अच्छा रहेगा। और लास्ट में जो मेन चीज़ होती है maintenance, किसमें ज़्यादा maintenance आता है। और इसके बाद warranty, कौन से AC में आपको warranty कितने साल की मिलती है और यहाँ पे कितने साल की मिलती है, इसके बारे में बात करेंगे। और लास्ट में कौन सी ब्रांड का आपको लेना चाहिए, जो यहाँ पे मैं जो कौन सी ब्रांड का लेना चाहिए वो मैं अपना ओपिनियन रखूँगा यहाँ पे कि जो मुझे अच्छा लगता है वो आपको मैं बताऊँगा, और यहाँ से आप डिसाइड कर सकते हैं आप कौन से ब्रांड का, जो भी आपको ब्रांड का अच्छा लगे वो ले सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे मैंने पहले पॉइंट की बात की Price सेगमेंट की, तो जो inverter और Non inverter जो AC होते हैं तो उसमें Price difference इतना ज़्यादा नहीं है, सिर्फ तीन या चार हज़ार का difference रहता है। अगर आपका Inverter AC एक टन का लीजिए बत्तीस या तैंतीस हज़ार का आ रहा है, तो नो जो Non inverter AC होगा वो आपका ट्वेंटी नाइन या थर्टी थाउजेंड का, यानी एक या दो हज़ार का difference रहता है inverter और Non inverter AC के बारे में। अगर आप डेढ़ टन का भी लेने जाओगे तो उसमें भी दो तीन हज़ार का ही difference रहता है, यानी Price की बात करें तो इतना difference नहीं रहता है, ठीक है। मगर inverter थोड़ा सा आपका एक दो हज़ार ज़्यादा महंगा पड़ेगा। इसके बाद Noise की बात करेंगे तो जो Inverter AC होता है तो उसमें थोड़ा स्मूथ वर्किंग करता है, ठीक है, तो वहाँ पे आपको थोड़ा आवाज़ कम मिलेगा, और जो Non inverter AC है उसमें थोड़ी सी आपको आवाज़ आ सकती है, तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी होगी। इतना डिफरेंट नहीं रहेगा मगर थोड़ी बहुत आती है, जबकि आपका जो Inverter AC होगा वो स्मूथ वर्किंग कर रहा है। और तीसरा जो पॉइंट जैसे मैंने बताया warranty की बात करेंगे। Warranty यानी कि अगर आप Inverter AC लेते हो तो वहाँ पे आपको दस साल की कंप्रेसर की warranty मिल जाएगी, और इसके अंदर पीसीबी आते हैं तो वहाँ पे वो एक साल या तीन साल की पीसीबी warranty दी जाती है, ठीक है। जो ब्रांड पे डिपेंड करेगा, किसी में एक साल की देती है, किसी में तीन साल की देती है। और जो Non inverter AC है उसमें पाँच साल की कंप्रेसर की warranty देती है। तो inverter में आपको, Non inverter में आपको सिर्फ पाँच साल की कंप्रेसर की warranty मिल, जबकि inverter में आपको दस साल की मिलती है, ठीक है। और यहाँ पे पीसीबी की आपको एक या तीन साल की मिल जाएगी। तो ये warranty की बात होगी। इसके बाद एनर्जी एफिशिएंसी के कौन में अगर आप Inverter AC की यूज़ करते हो या Non inverter AC use करते हो तो किसमें bill ज़्यादा आ सकता है। तो मोस्टली जो Inverter AC होते हैं तो यहाँ पे मैं काफ़ी अंदर डीप डिटेल में बात नहीं, सिंपल आपको समझा दूंगा कि जो Inverter AC से Non inverter ac का आपका bill थोड़ा सा चार सौ या पाँच सौ रुपया ज़्यादा आता है, ठीक है। उस पर भी डिपेंड करता है कितने टाइम यूज़ करते हो उस पर भी डिपेंड करता है, मगर दो सौ से तीन सौ या मैक्सिमम चार सौ रुपीज़ ज़्यादा आ सकता है inverter non inverter AC में, जबकि inverter में आपका थोड़ा बिजली का bill थोड़ा जैसे मैंने आपसे तीन सौ चार सौ का difference रहेगा, इतना आपका Inverter AC में bill कम आएगा। और उसमें भी जैसे मैं आपको आगे चल के समझाऊँ, इसमें भी कंडीशन है, वो हम आगे चल के बात करेंगे, यानी आपको थोड़ा आइडिया हो जाएगा एनर्जी एफिशिएंसी में Inverter AC अच्छा है, Non inverter में थोड़ा bill आपका आ सकता है।
इसके बाद daily use और आ, अगर गर्मी के महीने में आपको यूज़ करना कौन सा अच्छा रहेगा, तो daily use में आपको inverter AC ही बेस्ट रहेगा, ठीक है। अगर आपको 24 घंटे में 15 या 16 घंटे यूज़ करना है या जब आपका कुछ शोरूम है तो अगर वहाँ पर आप AC के लगा रहेंगे सो जाए तो inverter AC आपके लिए बेस्ट रहेगा, क्योंकि वो आपको एनर्जी सेविंग करके भी रहेगा, यानी आपको एनर्जी एफिशिएंसी भी रहेगा, आपका बिजली का bill भी बहुत ज़्यादा कम आएगा। और आप रेगुलर यूज़ कर, साल में पूरा साल यूज़ करने वाले हो तो आपके लिए बेस्ट inverter AC ही रहेगा। मगर आप सिर्फ गर्मियों में तीन चार महीने के लिए यूज़ करना चाह रहे हो या फिर घंटे के चार या पाँच घंटे daily use करते हो तो वो कंडीशन में आप Non inverter ac ले सकते हैं। यानी गर्मी के टाइम पे या एक दो महीने या मैक्सिमम पाँच या छः महीने यूज़ करने की सोच रहे हैं तो आपके लिए बेस्ट Non inverter ac रहेगा। और आप daily use करना चाहते हो जैसे मैंने समझा आपको, तो आपके लिए inverter AC बेस्ट रहेगा। daily use के लिए inverter AC और रेयर यानी थोड़ा कम यूज़ तीन चार घंटे चार पाँच घंटे के लिए यूज़ करना चाहते हो या तीन चार महीने के लिए, तो आपके लिए Non inverter ac बेस्ट रहेगा। अभी आ जाएगी मेन चीज़ maintenance. तो maintenance में आ, आ, हम बात करेंगे तो पहले जो Non inverter ac है उसकी बात करें तो जो हमारा Non inverter ac है उसमें maintenance में ज़्यादा से ज़्यादा उसकी जो अंदर मोटर होती है वो ख़राब होती है, ठीक है, या जो अंदर कैपेसिटी लगा है तो वो ख़राब होता है, उसके अंदर जो अगर खर्चा आता है तो वो आपका दे या दो या तीन हज़ार में ख़त्म हो जाएगा, उससे ज़्यादा नहीं आएगा, ठीक है। जैसे मैंने आपको कहा कंप्रेसर में पाँच साल की warranty दी जाती है, मगर इतना इशू नहीं होता है कंप्रेसर, वो लॉन्ग टर्म के लिए चलता है और काफ़ी अच्छी क्वालिटी भी मिल जाएगी आपको। तो जो Non inverter ac होता है वो मैक्सिमम आपका तीन या चार हज़ार या पाँच हज़ार का खर्चा करेगा, ठीक है। और inverter AC की बात करेंगे तो यहाँ उसके अंदर अभी जो हमारे जितने भी नए अभी inverter AC आ रहे हैं तो उसके अंदर पीसीबी लगी रहती है। तो जो पीसीबी की अगर मान लीजिए आपकी पीसीबी की एक साल की warranty रहती है या तीन साल की warranty, अगर warranty के बाद पीसीबी आपकी ख़राब हो जाती है तो उसका जो मिनिमम चार्जेस अगर आप कंपनी डीलर से रिपेयरिंग कराएंगे तो वो स्टार्टिंग Price ही आपको आठ या नौ हज़ार से उसका रिपेयरिंग होता है, पीसीबी अगर ख़राब होती है। अगर आप लोकल मार्केट में करेंगे तो वो तो वही वो चार या पाँच हज़ार का आराम से खर्चा आ जाएगा। अगर आप कंपनी से कराएंगे warranty के बाद तो आपका नौ हज़ार का मिनिमम खर्चा है, वो भी पर्टिकुलर ब्रांड की आप AC लेती है उसमें कई ब्रांड में तो वो पंद्रह हज़ार बीस हज़ार तक का खर्चा आ सकता है, और उसमें भी फिर आपको जब नया लगाएंगे तो warranty नहीं मिलेगी। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रहेगी, रखनी पड़ेगी कि अगर inverter AC ख़राब होता है चार या पाँच साल के बाद तो आपका आठ से नौ हज़ार का खर्चा मिनिमम आएगा, जबकि Non inverter में अगर पाँच छः साल के बाद भी ख़राब होता है तो तीन या दो या तीन हज़ार में आपका ख़त्म हो जाएगा, इतना खर्चा नहीं आएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है क्योंकि पीसीबी ख़राब हो सकती है, अगर नहीं भी ख़राब हो सकती है ऐसा नहीं है, मगर अगर खर्चा आता है तो ज़्यादा ही आएगा inverter में। तो ये मेन चीज़ maintenance में है, ठीक है। और जैसे मैंने आपको समझा maintenance में और जो सर्विस होते हैं वो तो आप खुद भी कर सकते हैं, मैंने इस पर वीडियो भी बनाया तो मेरे चैनल पर आप वीडियो भी देख सकते हैं कैसे आप जो आपका घर का AC है उसको कैसे आप उसको सर्विस कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद मेरा जो ओपिनियन कौन से ब्रांड का आपको लेना चाहिए, तो अगर आ, मेरा जो ओपिनियन तो मैं आपको Lloyd हो Lloyd के साथ भी जा सकते हैं, काफ़ी अच्छे उसके ऐसे AC आते हैं और उसके maintenance भी काफ़ी अच्छा मुझे यानी सर्विस भी काफ़ी अच्छी लगती है Lloyd की। इसके बाद आप जाना चाहते हो तो Voltas है, एल जी, एल जी भी, एल जी के भी काफ़ी सारे अच्छे AC आते हैं, ठीक है। इसके बाद मित्सुबिशी अलग अलग ब्रांड पे डिपेंड करते हैं। ये मेरा ओपिनियन आप खरीद सकते हैं आपके डिपेंड करता है अगर, ठीक है। और दूसरा जो मैं लास्ट ओपिनियन है कौन सा आपको लेना चाहते हो, जैसे मैंने आपको समझाया अगर आप Rare use है दो या तीन महीने के लिए आप यूज़ करना चाहते हो, ठीक है, और पाँच या छः घंटे के लिए, तो आपके लिए सबसे बेस्ट Non inverter AC लगेगा, क्योंकि इसमें थोड़ा सा दो सौ तीन सौ रुपया बिल ज़्यादा आएगा, मगर वो अगर आप साल का पूरा गनेंगे तो आपके लिए अच्छा ही रहेगा, ठीक है। तो और maintenance की बात करें तो उसमें भी Non inverter में आपका maintenance कम रहेगा। तो अगर आपका Rare use है, कम यूज़ कर रहे हैं तो Non inverter पर ख़रीदना चाहिए आपको। अगर आप मैक्सिमम यूज़ करें, ज़्यादा यूज़ करें ज़्यादा घंटे के लिए, तो आपको फिर Inverter AC परचेस करना चाहिए, ठीक है। मगर ये maintenance की चीज़ आपको ध्यान में रखनी होगी। अगर फ्यूचर में अगर चार चार या पाँच साल के बाद warranty के बाद अगर खर्चा आ सकता है तो इस तरह से inverter में ज़्यादा आएगा, Non inverter में कम आएगा। तो आई होप दोस्तों ये सब जो मैंने आपको बताया वो आपको पता चला होगा और इससे आपको थोड़ी आइडिया मिल जाए कौन सा आपको Inverter AC लेना चाहिए फिर Non inverter AC ले, लेना चाहिए। तो आई होप दोस्तों मेरी इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो और इसमें कुछ भी बाकी रहेगा तो मुझे कमेंट करके जरूर बताएं, और इसमें कुछ भी आपको डाउट या फिर आपको कुछ क्वेरी होगी तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।